Hello friends, welcome back to our channel. And guys, अगर आपके पास Xiaomi का Mi A3 का डिवाइस है, सो गाइस फाइनल आप देखेंगे Xiaomi की तरफ से Mi A3 device के लिए गूगल का एक नया अपडेट मिलना चालू हो चुका है, जो कि इसी मार्च महीने का अपडेट है। सो गाइस अगर आपके पास Mi A3 का डिवाइस है तो जल्दी से जाइए सिस्टम अपडेट में। एंड गाइस सिस्टम अपडेट में जाने के बाद आपको एक 184 MB का अपडेट देखने को मिल जाएगा, जो कि आप देखेंगे मार्च महीने के सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ देखने को मिल जाता है। सो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले कि इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद Mi A3 device में कौन कौन से चेंजेस देखने को मिल जाता है एंड पिछले कौन कौन से पुराने बग्स को फिक्स किया गया है, सारी जानकारी इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सो गाइस इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहिए। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों फाइनली देखेंगे Mi A3 device के लिए Android 11 का अपडेट मिलने के बाद तीसरा अपडेट मिलना चालू हो चुका है, जो कि आप देखेंगे कंटिन्यूसली इसी मार्च महीने का अपडेट मिलना चालू हो चुका है। एंड गाइस ये जो अपडेट है आज दोपहर तीन बजे के बाद ग्लोबली एंड इंक्लूडिंग इंडिया सभी यूजर्स के लिए रोलिंग आउट होना चालू हो चुका है। तो दोस्तों सिस्टम अपडेट में जाने के बाद आप चेक करके देखेंगे आपको एक वन एटी फोर एम बी का अपडेट जो कि मार्च महीने का अपडेट मिलना चालू हो चुका है। एंड दोस्तों इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद हम देखेंगे आपको जो भी जितने सारे पुराने प्रॉब्लम्स थे, मतलब कि बग्स थे, I think यहाँ पर फिक्स हो चुके होंगे, क्योंकि दोस्तों मैंने अपने डिवाइस में चेक करके देखा है काफ़ी सारे पुराने बग्स इस अपडेट के बाद फिक्स हो चुके हैं। एंड दोस्तों अगर आपको अभी भी ये जो अपडेट है देखने को नहीं मिले तो अपने डिवाइस को एक बार जरूर से रिबूट करके देख लीजिए। एंड गाइस डिवाइस को रिबूट करने के बाद अपना जो सिस्टम अपडेट है उसको बार बार चेक करके देख लीजिए, आपको इस मार्च महीने का अपडेट जरूर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं भी इस अपडेट को सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लेता हूँ। उससे पहले दोस्तों अगर आपको Xiaomi के Mi A3 device के लिए कुछ बैक केस कवर चाहिए, एक प्रीमियम स्ट्रॉन्ग क्वालिटी के बैक केस कवर चाहिए, मैटे बैक केस कवर चाहिए, तो उसकी जो लिंक है मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया है। सो दोस्तों अगर आपके Mi A3 device के लिए जो भी एक्सेसरी चाहिए, जैसे कि टेम्पर ग्लास है, कैमरा बम्प प्रोटेक्टर, उसके बाद प्रीमियम बैक केस कवर चाहिए, तो नीचे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप, आप मेरे स्टोर से सारे सारे एक्सेसरीज परचेस कर सकते हैं Mi A3 device के लिए। तो दोस्तों मैंने अपने डिवाइस में इसी मार्च महीने की अपडेट को सक्सेसफुल इंस्टॉल किया है। एंड गाइस अपडेट इंस्टॉल करने के बाद सबसे फर्स्ट यहाँ पर बात करेंगे, आपको थोड़ा सा लैग स्टेटर देखने को मिल जाएगा। वैसे इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा, बस आपको थोड़ा सा रेयरली देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों मेरा जो डिवाइस का जो मेमोरी यहाँ पर फुल हो चुका है, मतलब जो रैम मैनेजमेंट है थोड़ा सा पर फुल हो चुका है, इसके वजह से मुझे अपने डिवाइस में थोड़े से लैक्स, मतलब कि रेयरली थोड़े से लैक्स देखने को मिले होंगे। लेकिन दोस्तों बात करेंगे स्मूथनेस के बारे में तो काफ़ी बेटर यहाँ पर स्मूथनेस देखने को मिल जाएगा। रीसेट मेन्यू है, उसके बाद जो सिस्टम लॉन्चर है वो भी काफ़ी बेटर आपको स्मूथनेस देखने को मिल जाएगा। नोटिफिकेशन पैनल के बारे में बात करेंगे तो नोटिफिकेशन पैनल में भी आपको इस बार ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिल जाएंगे। सो गाइस अपडेट इंस्टॉल करने के बाद हम जाएंगे सिस्टम में एंड सिस्टम में जाने के बाद चेक करके देखेंगे मेरे जो सिस्टम यहाँ पर अपडेट हो चुका है। एंड गाइस यहाँ पर देखेंगे आपको पाँच मार्च का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों हम चेक करके देखेंगे अबाउट फोन सेक्शन में, क्योंकि दोस्तों इस अपडेट को इंस्टॉल होने के बाद आपको कौन सा बिल्ड वर्जन देखने को मिल चुका है, कौन सा आपको सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिल चुका है। एंड जैसे कि मैंने कहा कि आपको पाँच मार्च का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिल जाता है।
एंड Android 11 का तीसरा अपडेट है, क्योंकि दोस्तों Android 11 मिलने के बाद आपको जनवरी, उसके बाद फरवरी एंड तीसरा अपडेट देखने को मिल चुका है। एंड दोस्तों बिल्ड वर्जन के बारे में बात करेंगे तो 12.0.7.0 का लेटेस्ट बिल्ड वर्जन है, जो कि Android 11 base latest build version है। इसके पहले आपको 6.0 का लेटेस्ट बिल्ड वर्जन देखने को मिलता था, लेकिन इस मार्च महीने के अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद आपको 12.0.7.0 का लेटेस्ट बिल्ड वर्जन देखने को मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे फीचर्स के बारे में। सो गाइस मुझे सेटिंग्स में कुछ ज़्यादा खास तो फीचर्स देखने को नहीं मिले हैं। नोटिफिकेशन पैनल के बारे में बात करेंगे तो नोटिफिकेशन पैनल में आपको कुछ ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिल जाएंगे। एंड दोस्तों जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के फीचर्स है उसमें भी देखेंगे लास्ट अपडेट के बाद काफी सारे लोगों को ऑडियो का प्रॉब्लम्स देखने को मिला था, लेकिन दोस्तों मुझे नहीं लगता कि इस अपडेट के बाद आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकता है। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी देखेंगे काफ़ी वेल ऑप्टिमाइज किया गया है। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे सेटिंग में आपको कुछ ज़्यादा फीचर्स भी देखने को नहीं मिलते, क्योंकि दोस्तों मैंने सेटिंग में सब कुछ यहाँ पर चेक करके देखा है, तो सेटिंग में मुझे कुछ भी यहाँ पर ज़्यादा लेटेस्ट फीचर देखने को नहीं मिला है। एंड दोस्तों जो चैट बबल का फीचर्स है, मतलब कि कन्वर्सेशन बबल का फीचर्स है चैटिंग एप्लीकेशंस के लिए, वो भी प्रॉपरली वर्क होता है। क्योंकि दोस्तों लास्ट अपडेट के बाद काफ़ी सारे लोगों ने मुझे कमेंट्स करके बताया था कि जो चैट बबल का फीचर्स है वो यहाँ पर गायब हो चुका है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं, आप सेटिंग में जाइए, चैट बबल के फीचर्स को इनेबल कर लीजिए, उसके बाद जो भी एप्लीकेशन है उसके ऊपर सिलेक्ट कीजिए एंड उसकी भी सेटिंग ऑन कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों आपका जो चैट बबल का फीचर्स है प्रॉपरली वर्क करेगा। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे कैमरा सेटिंग्स, कैमरा फीचर्स के बारे में एंड ऑप्टिमाइजेशंस के बारे में। तो दोस्तों कैमरा की जो यूजर इंटरफेस देखेंगे काफ़ी बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है। आपको कैमरे की जो ऑप्टिमाइजेशंस एंड जो भी यूजर इंटरफेस है काफ़ी लाइटली देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों जब यहाँ पर फोटोज़ कैप्चर करेंगे थोड़ा सा पर देखेंगे कुछ सेकंड्स के लिए थोड़ा सा डिले हो जाता है, मतलब दोस्तों फोटो कैप्चर करने के बाद साथ ही साथ यहाँ पर क्विकली फोटोज़ कैप्चर नहीं करता है। तो मैंने पर चेक करके देखा है रियर कैमरे से, तो रियर कैमरे से देखेंगे फोटोज़ कैप्चर होने के बाद कुछ मिली सेकंड के पर देखेंगे डिले हो जाता है फोटोज़ कैप्चर करने के लिए। वैसे दोस्तों आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि कैमरे में आपको कुछ प्रॉब्लम्स है, मतलब कि बग्स है, कमेंट्स करके जरूर बता सकते हैं। वैसे दोस्तों अपडेट इंस्टॉल होने के बाद मैंने यहाँ पर कैमरा सैंपल्स कैप्चर करके देखा है, rear camera and front selfie camera. तो जो सेल्फी कैमरा मुझे एज it is देखने को मिला है, मतलब कि सेल्फी कैमरे में मुझे कुछ भी ऑप्टिमाइजेशन देखने को नहीं मिला है। एंड जो रियर कैमरा है जो कि आप देखेंगे आपको पहले से जैसा ऑप्टिमाइज था वैसे का वैसा ऑप्टिमाइज है, तो रियर कैमरा वैसे ऑप्टिमाइज है, मतलब कि अच्छा क्वालिटी का आपको फोटोज़ देगा। लेकिन सेल्फी कैमरे के बारे में मुझे अभी भी पता नहीं है, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी है, फिर भी कुछ खास क्वालिटी के फोटोज़ कैप्चर नहीं करता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बस इसी Xiaomi के Mi A3 device की मार्च महीने के अपडेट के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला था एंड क्या कुछ आपको थोड़ा सा डिटेल रिव्यू है उसके बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला था। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.